नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news 24। भारतीय प्रशासनिक सेवा में ऐसे कम ही लोग होते हैं जिन्हें राज्य में चीफ सेक्रेटरी का पद मिलता है और ये बहुत गर्वान्वित की बात हो जाती है अगर किसी को इस पद पर बैठाया जाता है। जो अभी बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है Bihar के नए चीफ सेक्रेटरी की, आखिर कौन है वो शख्सियत जिसके घर पे अब लोगों का आना जाना और तांता लगा हुआ है, बधाइयों की ढेरों शुभकामनाएं लगी हुई है, आखिर वो कौन व्यक्ति है, ये बहुत बड़ी बात हो जाती है। तो आइए हम आपके बीच साझा करते हैं कि आखिर किसे कहा जाए तो गर्वान्वित का वो पद मिला है। आइए हम आपको बताते हैं। आईएएस ऑफिसर amrit lal meena, जी हां, senior IAS officer amrit lal meena को Bihar के नए चीफ सेक्रेटरी बनाए गए हैं। वह ब्रजेश मेहरोत्रा की जगह लेंगे। amrit lal meena Bihar कैडर के उन्नीस सौ नवासी बैच के आईएएस ऑफिसर है और इससे पहले आलोक राज को Bihar के नए डीजीपी बनाया गया था। अब आईएएस मीना इससे पहले कोल मंत्रालय यानी मिनिस्ट्री ऑफ कोल के सचिव के पद पर कार्यरत थे। वह मूलतः Bihar कैडर के उन्नीस सौ नवासी बैच के आईएएस ऑफिसर है। मीना Bihar के कई जिलों में जिला कलेक्टर सहित कई अहम पदों पर अपनी सेवाएं दे चुके हैं। गांव से हासिल की स्कूली शिक्षा senior IAS officer amrit lal meena Rajasthan से ताल्लुक रखते हैं। वो राजस्थान के करौली जिले के सपोटरा ब्लॉक के डाबरा गांव के रहने वाले हैं। अमृतलाल बचपन से ही पढ़ाई में तेज थे। उनकी शुरुआती शिक्षा गांव के ही सरकारी स्कूलों से हुई है। जी हां, उनके पिता की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं होने की वजह से गरीबी में जीवन यापना करना पड़ता था और मीना के चीफ सेक्रेटरी बनने के बाद उनके घर पर बधाई देने वालों का तांता लगा हुआ है और ये बहुत बड़ी बात हो जाती है। एम एन I T से की बीए की डिग्री हासिल। Bihar के चीफ सेक्रेटरी बनाए गए सीनियर amrit lal meena ने गांव से ही कक्षा आठवीं तक की पढ़ाई पूरी की। इसके बाद वो पढ़ाई के लिए गंगापुर सिटी चले गए। इसके बाद उन्होंने Malviya national institute of technology यानी जयपुर से इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में बीए की डिग्री हासिल की। इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ नवासी में उनका चयन यूपीएससी के जरिए आईएएस के पद पर हो गया। amrit lal meena पांच भाई बहन में सबसे बड़े हैं। उनके तीन भाई सरकारी नौकरी में है और बहन हाउसवाइफ है। उनकी बहनोई दिल्ली में सीपीडब्ल्यूडी में कार्यरत है और आईएएस amrit lal meena की पहली पोस्टिंग वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में सब डिविजनल ऑफिसर यानी एसडीओ के तौर पर हुई थी। लिंक्डइन प्रोफाइल के अनुसार इसके बाद उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ में डीडीसी बनाया गया, जिसके बाद वह करीब 9 वर्ष तक कई जिलों में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यानी डीएम के पद पर भी कार्यरत रहे हैं। बाद में वर्ष, वर्ष 2004 में सेंट्रल डेपुटेशन पर, पर ग्रामीण विकास मंत्रालय में कैबिनेट मंत्री के पीएस के तौर पर दिल्ली में रहे हैं। और ये बहुत बड़ी बात हो जाती है, मीना को कई मंत्रालय में काम करने का अनुभव है। उन्हें वर्ष 2022 में कोल मंत्रालय में सेक्रेटरी बनाया गया था। तो जैसा कि अभी आपने सुना कि amrit lal meena की जीवन की बात किया हमने, उनके क्रियाकाल से चले आ रहे लंबे तौर पर किस तरह से उन्होंने रह करके कई पदों पर स्थानांतरित अपने कार्य की गरिमा बनाए रहे, ये बहुत बड़ी बात हो जाती है। उन्होंने एसडीओ, डीएम जैसे कई पदों पर भी काम किया है। यहाँ की दिल्ली में पीएस के तौर पर मिनिस्ट्री ऑफ कोयल में भी वो कार्यरत रहे हैं। ऐसे में जो बड़ी बात हो जाती है, अब वो बिहार के चीफ सेक्रेटरी बने हुए हैं। उन्हें काफी कहा जाए तो लाभान्वित की बात हो जाती है और जनता के लिए भी ये काफी खुशी की बात हो जाती है जब अपने पद की गरिमा बनाए हुए amrit lal meena अपने बिहार में आए और बिहार में नए पद से उन्हें काफी गौरवान्वित फील हो रहा है। इस वक्त उनके घर पर बधाइयों का ढेर है। कई लोग उन्हें मौजूदा उनके घर पर मिठाई और बुके लेकर पहुंचे हुए हैं। उन्हें काफी खुशी है कि वो बिहार के नए चीफ सेक्रेटरी बनाए गए हैं। तो तब तक के लिए इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिएगा ek news24 पर। अगर आप हमें YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे YouTube चैनल ek news 24 को सब्सक्राइब कीजिएगा। फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो और लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।